ट्रेक्टर चोरी की मामले में तीन अभ्युक्त ग्रफतार और यह में एर्वा कट्रा पुलिस टीम द्वरा चोरी की घटना का नावरन करते हुए तीन अभ्युक्तों को ग्रफतार कर लिया। कि उसका ट्रेक्टर घर से समीब से चोरी हो गया। इस पर इनके द्वरा टीम का गठन करते हुए घटना का खुलासा कराया जाने का निर्देश दिया। इस पर पुलिस ने सर्वस लांजव सोजी टीम के साथ मिलकर घटना का खुलासा कर दिया। S.P. ने बताया कि मुख्विर द्वारा सोचना दी गई कि एक हपतापूर कजबायरवा कट्रा से चोरी हुए ट्रैक्टर को इटावा की तरफ लखनो एक्सप्रेस्वे के किनारे सर्विस लाइन से आकर शिब्रा मौ बेशने वाले हैं। पुछताश में ट्रैक्टर चालक ने अपना नाम सीव म्यादो पुत्र प्रमोज सिंग निवासी महराजपूर थाना चौबिया जनपद इटावा बताया। वच्चे चिस नंबर से उप्रोक्त मुकदमे से मिलान किया गया तो सही पाया। पकड़े के अव्युक्तों को पुलिस ने नियाला के समक्ष पेस किया है। कुप संपादर विमलपांडे के साथ कैमरा में मुहमत साही। अरवा कट्रा में 29.30 की रातरी को एक ट्रैक्टर चोरी हुआ था। इसमें वादी राजेश कुमार की तहीरी सूचना पर अभियोग पंजिक्रित किया गया था। इसमें टीम्स लगाई गही थी। इसमें सूचना प्राप्त हुई थी कि जो चोर है वो इस ट्रैक्टर के साथ लगनोव एक्स्प्रेस रेपर कहीं जा रहे हैं जिससे कि इसको डिस्पोस कर सके बेच सके। तो बाइस पचास बजे आज रात छे दो चौबीस को इसे तीन अभ्युक्तों को मैं चोरी का ट्रैक्टर और एक गाड़ी टियागो सफेद रंकी जिसको चोरी के दोरान भी यूज किया गया था। यह पकड़े गए हैं जो कि शिवम यादव, सचे नुर्फ आशी शियादव और दीपक कुमार यह सभी आपस में रिलेटेड हैं और यह जिला इटावा थाना चौबिया ग्राम महाराजपुर के रहने वाले हैं इसमें जामत अलाशी में शिवम यादव से एक 315 बोर तमं इसका गुषिए के दारा